सिटिंग जॉब, फिजिकल एक्टिविटी की कमी, बढ़ते तनाव आदि के कारण बहुत से लोगों को भूख नहीं लगने की समस्या हो जाती है। कमज़ोर पाचन शक्ति या कम खाने की वजह से शरीर में आवश्यक तत्वों की कमी होने लगती है, जिससे शरीर में खून और ताकत कम होने लगता है। अगर हमेशा आपका पेट भरा रहता है, यानी खाना नहीं पचता है, आपकी पाचन शक्ति कमज़ोर है, आपके पेट में गैस बनती है, तो आज हम इस वीडियो में आपको दो बेस्ट जाइम सिरप बताएंगे जिसका इस्तेमाल करने पर पाचन शक्ति मजबूत होती है और भूख भी लगती है। तो वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो के नीचे सब्सक्राइब का बटन दिया गया है, उस पर क्लिक कर चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों आज हम बात करेंगे केमोजाइम और एरिस्टोजाइम सिरप के बारे में। पहले इन दोनों के कुछ कॉमन बातें जान लेते हैं, उसके बाद जानेंगे दोनों में बेस्ट कौन है और कैसे आपको इस्तेमाल करना है। केमोजाइम सिरप की बात करें तो यह Chemonix India private limited company द्वारा बनाई जाती है। इसके 200 बोतल की एम आर पी एक सौ दो रुपये है इस समय। इसके कॉम्पोजिशन की बात करें तो इसमें फंगल डाइस्टेस बारह पॉइंट पचास मिलीग्राम और पेप्सिन सात पॉइंट पचास मिलीग्राम पाया जाता है। यह ऑरेंज फ्लेवर में आपको मिल जाएगा। दूसरे सिरप एरिस्टोजाइम की बात करें तो ये एरिस्टो फार्मा कंपनी द्वारा बनाई जाती है, जो एक भारत की ब्रांड कंपनी है। इसकी मार्केट में काफ़ी ज़्यादा दवाएं चलती हैं और काफ़ी ज़्यादा फेमस भी है एरिस्टो कंपनी। इसकी काफ़ी दवाओं का रिजल्ट भी बेस्ट आता है। इसकी दो सौ एम एल की बोतल की एम आर पी की बात करें तो एक सौ चौबीस रुपये है। इसके छः सात महीने में हमेशा एम आर पी कुछ ना कुछ बढ़ ही जाता है। पहले इसका नब्बे था, फिर पंचानवे, सौ, एक सौ दस, एक सौ चौबीस आज के समय में हो गया है। इसकी कॉम्पोजिशन की बात करें तो इसमें फंगल डाइस्टेट पचास मिलीग्राम, पेप्सिन दस मिलीग्राम पाया जाता है। ये आपको पाइनएप्पल फ्लेवर में मिल जाएगा। इसका रिजल्ट काफ़ी बेस्ट आता है। अब बात करें दोस्तों दोनों में बेस्ट कौन है, तो जाइम सिरप में सबसे ज़्यादा एरिस्टोजाइम बिकता है, सबसे ज़्यादा यानी पूरे भारत में सबसे ज़्यादा जाइम सिरप में एरिस्टोजाइम बिकता है। आपको हर जगह ये आसानी से मिल भी जाएगा, कहीं भी आपको मिल जाएगा, गांव एरिया में भी और शहर एरिया हर जगह आपको मिल जाएगा, क्योंकि ये काफ़ी फेमस है एरिस्टोजाइम। कोई इसी से भी आप पूछेंगे एरिस्टोजाइम तो जाइम का सिरप है, भूख लगने वाला सिरप है, खाना पचाता है, काफ़ी ज़्यादा फेमस सिरप है, हर जगह आसानी से मिल भी जाता है। इसके कंपोजिशन भी केमोजाइम से अधिक है, इसलिए इसका रिजल्ट काफ़ी बेस्ट आता है। लेकिन एम आर पी थोड़ी महंगी है इस केमोजाइम की अपेक्षा, इसलिए थोड़ा महंगा पड़ता है। केमोजाइम का कंपोजिशन थोड़ा कम है, लेकिन ये सस्ता भी है और इसका भी रिजल्ट बेस्ट आता है। ऐसा नहीं कि ये जेनरिक है इसका रिजल्ट नहीं आता है, केमोजाइम का भी रिजल्ट बेस्ट आता है, थोड़ा सस्ता भी पड़ता है, ये मुख्य कारण। लेकिन नंबर वन में एरिस्टोजाइम ही रहता है, एरिस्टोजाइम का रिजल्ट काफ़ी बेस्ट आता है, दूसरे नंबर पर केमोजाइम आता है। लेकिन अगर आपको सस्ता में लेना है तो केमोजाइम ले भी इसका भी रिजल्ट बेस्ट आता है। ऐसा नहीं कि आप इस्तेमाल करेंगे तो आपको फ़ायदा नहीं होगा, इसका भी रिजल्ट काफ़ी बेस्ट आता है दोनों में। तो दोनों में से किसी एक का आप इस्तेमाल करें, आपके देखिए भूख लगने की शक्ति और पाचन शक्ति काफ़ी बढ़ जाएगी। इसके मुख्य यही फ़ायदा होता है। अगर इन दोनों सिरप के मुख्य फ़ायदे की बात करें तो यही फ़ायदा होता है, कब्ज नहीं बनने देता है, भूख लगने देता है और गैस की प्रॉब्लम भी हल्का फुल्का कम करता है। जब आप इसका इस्तेमाल करेंगे तो आपको कब्ज की प्रॉब्लम लगभग ना के बराबर होगी और भूख काफ़ी तेज़ी से लगता है। कभी भी आप इसका इस्तेमाल करेंगे भूख काफ़ी तेज़ी से लगेगी और हल्का फुल्का गैस भी आपको ये पेट में नहीं बनने देगा।
अब बात करें दोस्तों कैसे इस्तेमाल करना है, तो इसे खाना खाने के बाद पाँच से दस एम एल इस्तेमाल करना है। कोई भी जाइम सिरप ले या टैबलेट ले, वो खाना खाने के बाद इस्तेमाल किया जाता है, या एक बार अपने डॉक्टर से सलाह लेकर इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि डॉक्टर आपकी उम्र, लिंग और रोग निदान कर इस्तेमाल करने की सलाह देता है। नॉर्मल इसे आप खाना खाने के बाद पाँच से दस एम एल ले, आपको काफ़ी बेस्ट रिजल्ट मिलेगा। दोस्तों इसका मुख्य फ़ायदा है कि रेड ग्रुप की दवा नहीं है, आप इसे ऐसे भी लेके इस्तेमाल कर सकते हैं अगर आपको कब्ज की समस्या है, भूख नहीं लगने की समस्या है तो, क्योंकि रेड ग्रुप में नहीं आता है। अधिकतर रेड ग्रुप की दवा डॉक्टर की सलाह पर ही इस्तेमाल की जाती है, जबकि रेड ग्रुप की दवा नहीं, ऐसे भी काफ़ी ज़्यादा लोग को परेशानी होती है, कब्ज बनना है, भूख ही नहीं लग रहा है, आप सिर्फ इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, इसका काफ़ी बेस्ट रिजल्ट आता है। आप एक इस्तेमाल करेंगे, एक ही सिरप में आपको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा देखने को मिल जाएगा, काफ़ी बेस्ट इसका रिजल्ट आता है। तो चलिए दोस्तों आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में कुछ नया लेकर।